आज हम करने जा रहे हैं the price adjustment mechanism with flexible and fixed exchange rates. तो इसमें हम देखने वाले हैं कि बैलेंस ऑफ पेमेंट में एडजस्टमेंट किस तरह से होता है Exchange Rate में चेंजेस के थ्रू। उससे पहले हम देखेंगे कि दो अजम्पशंस पे ये सब कुछ बेस्ड है। तो पहला अजम्पशन है हमारा कि जो इंटरनेशनल प्राइवेट कैपिटल फ्लोज हैं, autonomous international private capital flows नाम की कोई चीज़ नहीं है। तो यहाँ हम मान के चलते हैं कि अगर ऐसा है, इंटरनेशनल प्राइवेट कैपिटल फ्लोज हैं, तो वो सिर्फ इसलिए है कि टेम्पररी Trade इम्बैलेंसेस को करेक्ट कर सके। तो पहली बात हमने ये मान ली। और दूसरी बात हम ये मान के चलते हैं कि अगर करंट अकाउंट में डेफिसिट देखने में आएगा तो उसको करेक्ट किया जाता है बाय Exchange Rate Changes. तो ये दो अजम्पशंस को हमें मान के चलना है। अब क्या है कि हम जानते हैं ट्रेडिशनल Exchange Rate मॉडल जो है वो बेस होता है Trade फ्लोज पे, और कितने स्पीड में एडजस्टमेंट होगा ये इस बात पे डिपेंड करता है कि इंपोर्ट और एक्सपोर्ट जो है वो कितने ज़्यादा रिस्पॉन्सिव होंगे टू प्राइस, या हम बोलें Exchange Rate, क्योंकि Exchange Rate जो है वो प्राइस को अफेक्ट करेगा। तो प्राइस को लेके हमारा इंपोर्ट और एक्सपोर्ट जो है वो कितना ज़्यादा रिस्पॉन्सिव या कितना ज़्यादा इलास्टिक है उस पर डिपेंड करता है। तो इसीलिए हम इसको Trade या इलास्टिसिटी अप्रोच भी बुलाएंगे। अब देखते हैं कि इस डायग्राम में क्या हो रहा है। तो हम देख रहे हैं कि यहाँ पे हम ऐसा मान के चलेंगे कि वर्ल्ड में सिर्फ दो इकोनॉमीज हैं, एक है यूनाइटेड स्टेट्स और दूसरा यूरोपियन मॉनेटरी यूनियन, ठीक है। और यहाँ पे हम Exchange Rate को शो कर रहे हैं वाई एक्सिस पे, डॉलर्स और यूरोस के बीच में। तो हम देखते हैं कि यहाँ पे क्या हो रहा है। अगर हम ये यहाँ इस कर्व की बात करें जहाँ पे डिमांड शो किया जा रहा है, तो यूएस जब वन का Exchange Rate चल रहा है, वन के Exchange Rate पे वो क्या कर रहा है, ट्वेल्व बिलियन यूरोस की डिमांड कर रहा है पर ईयर, ओके। और वन Exchange Rate पे सप्लाई कितना हो रहा है यूरो का, एट हो रहा है। तो supply eight billion dollar billion euros है और डिमांड हम देख रहे हैं ट्वेल्व है। तो इस तरह से क्या होगा, इस तरह से जो बैलेंस ऑफ पेमेंट है यूएस का उसमें हमें डेफिसिट देखने में आएगा। कितना डेफिसिट, तो चार दिख रहा है हमको, फोर बिलियन यूरोज का डेफिसिट देखने में आएगा। अब इसको करेक्ट करने के लिए क्या किया जा सकता है, तो हम देखेंगे जो यूएस का डिमांड और सप्लाई कर्व है, इनिशियली क्या था, ये डिमांड था अपना, राइट। तो ये इनिशियल डिमांड कर्व हमें दिख रहा था यूएस का, और ये हमें उसका सप्लाई कर्व दिख रहा था, जिसके बेसिस पे हमने बताया एट बिलियन यूरोस का सप्लाई और हम देख रहे थे ट्वेल्व बिलियन यूरोस का डिमांड हो रहा था और Exchange Rate वन था। पर अब क्योंकि हमने देखा डेफिसिट का सिचुएशन है बैलेंस ऑफ पेमेंट में, तो ऐसे कंडीशन में क्या हो सकता है कि अगर ट्वेंटी परसेंट डीवैल्यूएशन या हम बोले डेप्रिसिएशन कर दिया जाए in the value of dollars, तो ऐसे केस में क्या होगा, जो रेट ऑफ Exchange हम देख रहे थे पहले वन था, Means one dollar upon one euro, वो अब क्या हो गया है, वो बढ़ गया है, वो बढ़ के इतना हो जाएगा। अगर ट्वेंटी परसेंट का चेंज लाओगे तो इस केस में ये यहाँ तक पहुँच जाएगा। तो वन पॉइंट टू जीरो का मतलब क्या होता है, वन पॉइंट टू जीरो का मतलब होता है one point two zero dollars upon one euro. तो यानी अब आपको वन यूरो को अटेन करने के लिए one point two zero dollar देना पड़ेगा। तो हमने बोला जो हमारा डॉलर है उसका जो वैल्यू है वो कम हो गया है, तो इसे डीवैल्यूएशन या हम डेप्रिसिएशन कहेंगे। अब दोनों के मीनिंग में थोड़ा फ़र्क है और जिसको हम देखेंगे। तो जब ऐसा हुआ तो हम क्या देख रहे हैं, जब इतना डीवैल्यूएशन हो गया तो इस ई पॉइंट पे हम देखते हैं ये प्रॉब्लम सॉल्व हो गया डेफिसिट का, और ये टेन का ही डिमांड टेन का ही सप्लाई हमें देखने में आ रहा है, तो ये प्रॉब्लम हमें सॉल्व होता हुआ दिख रहा है। अब और हम देखें अगर इसको, तो अब अगर मानो ऐसा होता कि जो यूएस है उसका डिमांड और जो सप्लाई है हम देखते वो उसकी इलास्टिसिटी कम होती, वो इतना ज़्यादा इलास्टिक नहीं होता। हमें पता है ना जितना ये ज़्यादा फ्लैट होगा ये उतना ज़्यादा इलास्टिक होता है, तो अगर जितना स्टीप होगा उतना कम इलास्टिक है। तो हम देख रहे हैं कि मान लो ये थोड़ा कम इलास्टिक होता, तो हमने एक नया डिमांड कर्व ड्रॉ किया, ये अपना पुराना डिमांड कर्व था, अब हमने एक नया डिमांड कर्व ड्रॉ किया विच इज़ दिस वन, इसको ड्रॉ कर दिया, ओके, और नया सप्लाई कर्व भी ड्रॉ कर दिया, तो नया सप्लाई कर्व अपना ये वाला है। अब हम देख रहे हैं ये दोनों कहाँ इंटरसेक्ट हो रहे हैं, ये हो रहे हैं इस पॉइंट पे इंटरसेक्ट। तो इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि मान लो अगर जो डिमांड है और जो सप्लाई है वो अगर बहुत ज़्यादा इलास्टिक नहीं है, जितना चाहते थे हम उतना ज़्यादा इलास्टिक नहीं है, तो उस केस में क्या होगा, उस केस में डीवैल्यूएशन काफ़ी सीवियरली करना पड़ेगा, इतने से बात नहीं बनेगी। जहाँ पे हमने इतना सा किया था और हमारा काम हो गया था, यहाँ पे बहुत ज़्यादा डीवैल्यूएशन करना पड़ेगा। तो यहाँ पे ट्वेंटी परसेंट किया था हमने तभी बात बन गई थी जब हमारा इलास्टिसिटी डिमांड और सप्लाई का कम था, पर क्योंकि इलास ज़्यादा था राइट, तब हमारा इतने पे हो गया था। पर अगर इलास्टिसिटी कम है और ये वाले हमारे डिमांड और सप्लाई कर्व्स है जो हमने अभी इंडिकेट किए, तो ऐसे केस में क्या हो रहा है, देखो पहले वन था Exchange Rate, वन से टू हो गया है, तो इसका मतलब हंड्रेड परसेंट जो है डॉलर की वैल्यू को डीवैल्यू या डेप्रिशिएट किया गया है, तब जाके वापस से वो डेफिसिट के प्रॉब्लम को सॉल्व कर पाए हैं, जहाँ पे टेन का ही डिमांड और टेन का ही सप्लाई हो पाएगा। तो हमने इस पूरी चीज़ में सीखा क्या है, हमने ये सीखा कि हमारा पुराना डिमांड कर्व ये वाला था और हमारा पुराना सप्लाई कर्व ये वाला था, जो ज़्यादा इलास्टिक थे और ज़्यादा इलास्टिक थे, पर जब Exchange Rate वन था तो ऐसे केस में हमने देखा यूएस को डेफिसिट आ रहा था, बैलेंस ऑफ पेमेंट में डेफिसिट फेस करना पड़ रहा था फोर बिलियन यूरोस का। तो ऐसे केस में क्या हुआ, उन्होंने डीवैल्यू कर दिया अपनी करेंसी को। जब करेंसी को ट्वेंटी परसेंट डीवैल्यू किया गया तो उस केस में क्या हुआ, उस केस में हमने देखा ये प्रॉब्लम सॉल्व हो गया।
ये प्रॉब्लम सॉल्व हो गया और टेन यूरोज़ का, टेन बिलियन यूरोज़ का ही डिमांड और टेन बिलियन यूरोज़ का ही सप्लाई होने लगा और ये डेफिसिट का प्रॉब्लम सॉल्व हो गया। पर अगर हमारा जो डिमांड और सप्लाई है वो इतना इलास्टिक नहीं है जितना हमने अभी बनाया है, वो कम इलास्टिक है, ज़्यादा स्टीप है, तो ये अपना डिमांड कर्व नया वाला, ये अपना सप्लाई कर्व नया वाला। ऐसे केस में जो डीवैल्यूएशन है वो हमें ज़्यादा करना पड़ा, हंड्रेड परसेंट का डीवैल्यूएशन करना पड़ा, तब जाके ये प्रॉब्लम सॉल्व हुआ, तब जाके ये प्रॉब्लम सॉल्व हुआ। और फिर हमें ये ई डैश पॉइंट जो है यहाँ पे हम देख रहे हैं कि प्रॉब्लम जाके सॉल्व हुआ है और टेन बिलियन यूरोज का डिमांड और सप्लाई दोनों हुआ है। तो ये चीज़ हमें देखने में आई। और हम जो डीवैल्यूएशन और डेप्रिसिएशन है, इन दोनों में क्या हो रहा है, इन दोनों में करेंसी की वैल्यू कमी हो रही है। तो डिफरेंस क्या है? डिफरेंस ये होता है कि डीवैल्यूएशन का मतलब हुआ जब एक देश की मॉनेटरी अथॉरिटी जो है वो जानबूझ के वैल्यू को कम कर रही है अपनी करेंसी के लिए, अपनी करेंसी की वैल्यू को कम कर रही है, तो वो डीवैल्यूएशन है। अब हमारा नेक्स्ट टॉपिक है derivation of demand curve for foreign exchange. तो यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, यूएस डिमांड कर्व को डिराइव करेंगे फॉर यूरोज। ठीक है, तो अगर हम इस डायग्राम को देखें तो हम देखते हैं ये जो डीएम है ये क्या शो कर रहा है, ये शो कर रहा है demand of import, demand of import US जो कर रहा है फ्रॉम यूरोपियन यूनियन। ठीक है, अब क्या हुआ, ये डिमांड कर्व जो है ये किस Exchange Rate पे बनाया गया है, तो ये हम बना रहे हैं अगर हम मानते हैं कि Exchange Rate वन है, मतलब वन डॉलर के बदले में वन यूरो जो है वो एक्सचेंज किया जा सकता है, तो हमने इस डिमांड कर्व के थ्रू उसको रिप्रेजेंट किया है। और ये सप्लाई जो है सप्लाई ऑफ इंपोर्ट को शो कर रहा है, यानी यूरोपियन यूनियन जो इंपोर्ट का सप्लाई कर रहा है यूएस को, ये उसको शो कर रहा है। और अब यहाँ देखेंगे हम जो डिमांड कर्व है और सप्लाई कर्व है वो इंटरसेक्ट करते हैं, तो वो इंटरसेक्ट कर रहे हैं बी डैश पे। तो बी डैश पे हम देख रहे हैं डिमांड कितना हो रहा है, ट्वेल्व, ट्वेल्व बिलियन यूनिट्स का डिमांड हो रहा है। और यहाँ पे अगर हम देखें तो प्राइस कितना है, प्राइस है वन यूरो। तो एक्चुअली ओवरऑल प्राइस कितना पे करना पड़ेगा इसके लिए, तो twelve into one that is twelve, तो ट्वेल्व बिलियन यूरोज जो है इसका डिमांड किया जाएगा इस पॉइंट पे जब इक्विलिब्रियम यहाँ पे है। अब मान लेते हैं अगर ऐसा हो गया जो यूएस डॉलर है उसका वैल्यू डेप्रिशिएट हो गया बाय ट्वेंटी परसेंट, तो इसका मतलब है एक यूरो को अटेन करने के लिए अब one point two zero dollar जो है वो देना पड़ेगा। ऐसी सिचुएशन में अब हमने एक नया डिमांड कर्व जो है वो फॉर्म किया, तो this is D dash M.
तो इम्पोर्ट का एक नया Demand कर्व फॉर्म किया और इसको डाउनवर्ड शिफ्ट के थ्रू हमने शो किया, तो 20% इसको डाउनवर्ड शिफ्ट कर दिया गया। अब 20% डाउनवर्ड शिफ्ट है, पर हम देखेंगे ये दोनों जो कर्व्स हैं वो एक दूसरे के पैरेलल नहीं है। पैरेलल नहीं है, रीज़न क्या है कि इस बी डैश पॉइंट पे, ये जो बी डैश पॉइंट है यहाँ पे वैल्यू कितना जा रहा है 1, तो 1 का अगर हम 20% निकालें तो कितना जाएगा 20। तो यानी बी डैश से लेकर एच तक जो है इसका गैप जो होगा 20 का डिफरेंस यहाँ पे देखने में आएगा, क्योंकि हमने 20% इसे डाउनवर्ड शिफ्ट किया है और 20% 1 का 20 गया। अब इस जी पॉइंट पे अगर हमें 20% इसको शिफ्ट करना है डाउनवर्ड, तो हम देखेंगे वैल्यू कितना जा रहा है 1.25। इसका जब 20% निकालेंगे तो कितना जाएगा 0.25। तो यहाँ पे 0.25 का गैप दिखेगा, जबकि यहाँ पे 0.20 का दिखा था। तो ये दोनों जो Demand कर्व्स हैं इनका पैरेलल होना ज़रूरी नहीं है, ये पैरेलल नहीं होंगे क्योंकि ये कांस्टेंट परसेंटेज से इसको शिफ्ट किया गया है। अब हम देख रहे हैं ये जो नया Demand कर्व है और सप्लाई कर्व अभी भी वही का वही है, तो ये कहाँ इंटरसेक्ट कर रहे हैं ई डैश पे। जब ये ई डैश पे इंटरसेक्ट कर रहे हैं तो अब देखते हैं हम 11 बिलियन यूनिट्स जो है इसका डिमांड सप्लाई हो रहा है और प्राइस क्या जा रहा है 0.9। तो यहाँ पे क्या हुआ 0.9 point nine into eleven that is nine point nine, यानी इतने यूरोज़ की डिमांड यहाँ पे हो रही है। और राउंड ऑफ कर दें तो 10 हम बोल देंगे, तो इतने यूरोज़ की डिमांड यहाँ पे हो रही है। तो हो गया। अब देखते हैं इस डायग्राम में क्या दिखाया जा रहा है। तो इस डायग्राम में हम देख रहे हैं यहाँ पे हम यूएस का एक्सपोर्ट मार्केट देख रहे हैं। तो यहाँ पे हम देख रहे हैं ये जो डीएक्स है ये और ये जो एसएक्स है, ये Exchange Rate 1 को शो कर रहा है, 1 के हिसाब से बनाया गया है, यानी one dollar is equal to one euro, वो वाला केस है। अब यहाँ पे क्या हो रहा है कि अगर हम देखें ये इंटरसेक्ट कहाँ कर रहे हैं, यहाँ पे कर रहे हैं ए डैश पे। तो ए डैश पे क्या सिचुएशन हमें देखने में आती है, जो प्राइस है in euros that is 2 और क्वांटिटी कितनी जा रही है 4, यानी इस ए डैश पॉइंट पे यूएस को 8 बिलियन यूरोज का सप्लाई किया जा रहा है। ठीक है, अब हमने क्या बोला कि मान लो जब वैल्यू डेप्रिशिएट हो गया था डॉलर का, तो डॉलर का वैल्यू जब 20% डेप्रिशिएट हो गया तो हम देखते हैं जो सप्लाई कर्व है, सप्लाई कर्व भी शिफ्ट हो गया। तो ये सप्लाई कर्व में शिफ्ट देखने में आ रहा है और ये अब एस डैश एक्स हो गया है। और यहाँ पे अब हम नया इक्विलिब्रियम पॉइंट जब देखेंगे तो वो हमें दिख रहा है यहाँ पे, ये नया इक्विलिब्रियम पॉइंट है ई डैश, जहाँ पे जो प्राइस है दैट इज़ 1.8, 1.8 और ये जो हमें दिख रही है डिमांड 5.5।
तो 5.5 डिमांड है इतने बिलियन यूनिट्स की और प्राइस 1.8। तो ऐसे केस में जो यूनाइटेड स्टेट्स है उसको कितना क्वांटिटी ऑफ यूरो सप्लाई किया जाएगा, तो हम इसको देखते हैं 9.9 बिलियन यूरोज जो है इस ई डैश पॉइंट पे सप्लाई किया जाएगा यूएस को। तो इस डायग्राम की हेल्प से डिमांड कर्व को डिराइव किया जा सकता है फॉर Foreign Exchange, और इस डायग्राम की हेल्प से सप्लाई कर्व जो है उसको डिराइव किया जा सकता है फॉर Foreign Exchange. अब हमारा नेक्स्ट टॉपिक है effect of Exchange Rate Changes on domestic prices and terms of Trade. तो अब हम देखने वाले हैं कि Exchange Rate में चेंज होने की वजह से डोमेस्टिक प्राइसेस और टर्म्स ऑफ Trade जो है ये किस तरह से अफेक्ट होता है। तो इसको हम इस डायग्राम से देख सकते हैं। ओके, तो यहाँ हमने क्या देखा था कि जो यूएस है उसने अपने करेंसी को डीवैल्यू कर दिया था बाय 20%। तो उस डीवैल्यूएशन की वजह से उस कंट्री के जो डोमेस्टिक प्राइसेस हैं वो किस तरह से अफेक्ट होगा और टर्म्स ऑफ Trade पे क्या असर देखने में आएगा। तो हम कहते हैं जब करेंसी का वैल्यू या डॉलर का वैल्यू डेप्रिशिएट हुआ या डीवैल्यू हुआ तो ऐसे केस में क्या होगा, यूएस में जो इंपोर्ट सब्सटीट्यूट्स हैं उनका प्रोडक्शन जो है वो उसमें स्टिमुलेशन देखने में आएगा एंड then export जो है वो बढ़ेगा और इसकी वजह से जो यूएस है उसके अंदर प्राइस राइज देखने में आएगा। तो हम देखते हैं कि डेप्रिसिएशन की वजह से या डीवैल्यूएशन की वजह से किसी सर्टेन करेंसी की उस नेशन में इन्फ्लेशनरी प्रेशर जो है वो देखने में आ सकता है, और जितना ज़्यादा डीवैल्यूएशन या डेप्रिसिएशन होगा, डॉलर का, उतना ज़्यादा इन्फ्लेशनरी इम्पैक्ट देखने में आएगा यूएस इकोनॉमी में। तो पहली बात हमने बोली डोमेस्टिक प्राइसेस में क्या असर देखने में आया, तो हमने बोला उस इकोनॉमी में इन्फ्लेशनरी प्रेशर जो होगा ये फील होगा, वहाँ पे प्राइस राइज हमें देखने में आएगा। और दूसरी हम बात कर रहे थे कि टर्म्स ऑफ Trade किस तरह से अफेक्ट होगा डेप्रिसिएशन या डीवैल्यूएशन की वजह से। तो हम टर्म्स ऑफ Trade जो है अगर उसकी बात करते हैं तो हम क्या करते हैं, प्राइस रखते हैं न्यूमरेटर में ऑफ द एक्सपोर्ट कमोडिटी और उसको डिवाइड करते हैं by price of import commodity. इस तरह से हम, अम, जो टर्म्स ऑफ Trade है उसे पता लगाते हैं। तो अब जब मान लो ये यूएस है जिसका हमने एक केस पढ़ा था कि इन्होंने 20% जो है अपने करेंसी को यानी डॉलर को डीवैल्यू कर दिया था, तो इसका क्या असर देखने में आएगा इस टर्म्स ऑफ Trade भी, और ये इम्पैक्ट कैसा होगा वो हम इसी बात से आइडिया लगा सकते हैं कि अगर करेंसी का डेप्रिसिएशन हुआ है या डीवैल्यूएशन हुआ है तो ऐसे केस में उस कंट्री का जो टर्म्स ऑफ Trade है वो बढ़ भी सकता है, राइज भी हो सकता है, फॉल भी हो सकता है, या वो कांस्टेंट या अनचेंज्ड भी रह सकता है। अब ये कैसे होगा, ये इस बात पे डिपेंड करेगा कि उस नेशन में जो एक्सपोर्ट है उसका जो प्राइस राइज हुआ है वो जो इंपोर्ट का प्राइस राइज हुआ है उससे ज़्यादा है, उसके बराबर है या उससे कम है, कितने परसेंटेज में ये दोनों चीज़ें हो रही हैं, उस पर डिपेंड करेगा कि एक्चुअली जो टर्म्स ऑफ Trade है वो किस तरह से अफेक्ट होगा। तो ये इस बात पे डिपेंड करेगा। अब हम यूएस वाला एग्जाम्पल वापस से उठाते हैं और देखते हैं कि इनके केस में क्या हो रहा था। तो यहाँ पे हमने क्या देखा था, यहाँ पे हम देख रहे थे कि जब डिवैल्यूएशन नहीं हुआ था उस टाइम पे जो पी एक्स है, यहाँ पे यूएस का एक्सपोर्ट मार्केट शो किया जा रहा है, तो जो पी एक्स है that is two, two euro, ठीक है। अब जो पी एम है बिना उसके डिवैल्यूएशन के, जब डिवैल्यूएशन नहीं हुआ था उस टाइम पे कितना था, तो ये पुराना डिमांड कर्व है, ये पुराना सप्लाई कर्व है, और ये हम देख रहे हैं यहाँ पे इंटरसेक्शन है, तो बी डैश, बी डैश से शो हो रहा है और ये वन है, तो P M is one and P X is two. तो हमने बोला अपना टर्म्स ऑफ Trade निकालने के लिए क्या किया, एक्सपोर्ट वाला ऊपर और इम्पोर्ट वाला नीचे, तो in our case two upon one which is two, और परसेंटेज निकालेंगे तो it would become two hundred percent, ठीक है। अब ये बात हो गई बिफोर डीवैल्यूएशन। अब आफ्टर डीवैल्यूएशन क्या हुआ है, तो जब करेंसी को ट्वेंटी परसेंट डीवैल्यू कर दिया गया, फिर हम देख रहे हैं जो अब पी एक्स है वो कितना हो गया है, वो ई डैश जो है इससे शो होगा, तो now it has become one point eight, तो P X is one point eight and P M has become zero point nine, तो ज़ीरो पॉइंट नाइन, वन पॉइंट एट। अब वापस से टर्म्स ऑफ Trade निकाल के देख लेते हैं, तो again P X upon P M, तो P X is one point eight, one point eight upon zero point nine, तो इट इज़ अगेन टू, और अगर परसेंटेज में निकालेंगे तो it would become two hundred percent. तो हम देख रहे हैं पहले भी उतना ही था, अभी भी उतना ही है। तो यूएस वाले केस में क्या हुआ है, यूएस वाले केस में जो डीवैल्यूएशन किया गया उसका टर्म्स ऑफ Trade पे कोई असर देखने में नहीं आया, टर्म्स ऑफ Trade पहले जैसा ही रह गया है। तो इस वाले केस में ऐसा है। तो हमने यही बात बोली थी कि टर्म्स ऑफ Trade कैसा होगा वो इस बात पे डिपेंड करता है कि जो प्राइस है एक्सपोर्ट का वो उसमें कितना चेंज आया है इम्पोर्ट के कंपैरिजन में, यानी इम्पोर्ट के बराबर राइस देखने में आया, इम्पोर्ट से कम या इम्पोर्ट से ज़्यादा, उस पर डिपेंड करेगा कि टर्म्स ऑफ Trade क्या है। और इस वाले केस में सेम ही गया, देखो यहाँ पे पहले हमने टू रखा था और one, so two upon one, उसके बाद में क्या हुआ one point eight and zero point nine, तो दोनों केस में हमने देखा डिवाइड करने पे रिजल्ट हमारा सेम ही आया। तो इस केस में अनचेंज्ड टर्म्स ऑफ Trade है।
और इसका कुछ असर क्या देखने में आ सकता है? तो पहली बात तो ये हो सकती है कि जो नेशन होगा वो क्या करेगा, कुछ चीज़ों का अपने नेशन के अंदर ही जो है रिसोर्सेज का इस्तेमाल करने लगेगा उन सामान को प्रोड्यूस करने के लिए जो पहले वो इंपोर्ट कर रहा था। तो एक काम ये किया जा सकता है। और दूसरे, दूसरी चीज़ हमें देखने में आती है कि क्या होगा जब बहुत ज़्यादा डीवैल्यूएशन किया जाएगा, तो ऐसे केस में क्या होगा, जो कंट्री का Exchange Rate होगा दूसरे नेशंस के रिस्पेक्ट में वो हम देखेंगे इतना ज़्यादा हो जाएगा कि ऐसे केस में जो नेशन है जिसने अपनी करेंसी को डीवैल्यू किया है वो इंटरनेशनल कंपेटिटिवनेस जो है वहाँ पे कहीं स्टैंड नहीं कर पाएगा। मान लो किसी एक, अ, पर्टिकुलर सेक्टर में वो बहुत ही अच्छा परफॉर्म करता था पहले, पर अब जो है क्योंकि Exchange Rate बिल्कुल बर्बाद हो गया तो वो जो है स्टैंड नहीं कर पाएगा, अब वापस से उस पोजीशन में वहाँ पे नहीं आ पाएगा और डी इंडस्ट्रियलाइजेशन तक भी उसको फेस करना पड़ सकता है। इसको डच डिजीज कहा जाता है। Now we can move on to our next topic, that is stable and unstable foreign exchange markets. अब हम इसमें देखते हैं कि स्टेबल, अ, Foreign Exchange मार्केट जो है उसके अंदर क्या सिचुएशन देखने में आनी चाहिए। तो these two diagrams are representing stable foreign exchange markets और ये वाला अनस्टेबल है। अब किस तरह से ऐसा क्यों बोल रहे हैं हम, तो देख लेते हैं। यहाँ पे क्या हो रहा है कि ये हमें दिख रहा है डिमांड, यूरोस के लिए कितनी डिमांड की जा रही है, ये है यूरोस के लिए कितनी सप्लाई की जा रही है, तो यूरोस की कितनी सप्लाई है, ये इक्विलिब्रियम है, एंड देन इक्विलिब्रियम कितने Exchange Rate पे है, 1.20, विच मीन्स 1 यूरो को अटेन करने के लिए जो यूएस है उसे 1.20 जो डॉलर्स है इतना पे करना पड़ेगा, ठीक है। अब जब 1.20 Exchange Rate है तब कितना डिमांड और सप्लाई हो रहा है यूरोस का, तो 10 का, 10 बिलियन जो है यूरोस का डिमांड भी हो रहा है, सप्लाई भी हो रहा है। अब मान लो फॉर सम रीजन जो Exchange Rate है वो कम हो गया और ये 1 हो गया, तो 1 होने का मतलब अब 1 यूरो को अटेन करने के लिए आपको 1 डॉलर देना पड़ेगा। तो अब जब Exchange Rate ऐसा हो गया है तो क्या हो रहा है, हम देख रहे हैं डिमांड पहले से ज़्यादा हो गई है। पहले कितना था डिमांड सप्लाई बोथ वर टेन, 10 बिलियन, अभी डिमांड हो गया 12 और जो सप्लाई है वो रिड्यूस हो गया, वो हो गया 8। तो एक्सेस डिमांड का सिचुएशन है, यानी Exchange Rate जब 1 हो गया है तो हम देख रहे हैं क्या हो रहा है, 4 बिलियन, अ, यूरोस का एक्सेस डिमांड देखने में आ रहा है। और हम देख रहे हैं जब डिमांड ज़्यादा होगा तो डिमांड ज़्यादा होने की वजह से वापस Exchange Rate ऊपर ही आ जाएगा और वापस से इस ई पॉइंट तक पहुंच जाएगा, 1.20 पे वापस से वो आ जाएगा।
अब हम देखते हैं कि मान लो अगर Exchange Rate 1.40 हो जाए ड्यू टू सम रीजन, तो यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे सप्लाई हो रहा है, देखो इतना ज़्यादा पहले के कंपैरिजन में सप्लाई बढ़ गया है और डिमांड जो है वो कम हो गया है। तो डिमांड कम है, सप्लाई ज़्यादा है, तो ये एक्सेस सप्लाई का सिचुएशन शो कर रहा है, यानी यूरोज का सप्लाई ज़्यादा है, डिमांड कम है। तो ऐसे केस में क्या होगा, अपने आप ही जो वैल्यू है वो नीचे आ जाएगी, Exchange Rate वापस से यहीं पे स्टैब्लिश हो जाएगा। तो यहाँ पे हम बोल रहे हैं ये स्टेबल Foreign Exchange मार्केट को शो कर रहा है, क्योंकि यहाँ पे स्टेबिलिटी देखने में आ रही है कि अगर किसी वजह से ऊपर नीचे हो भी रहा है तो एट दी एंड फिनिश तो यहीं पे हो रहा है ना हर बारी, तो 1.20 पे ही इक्विलिब्रियम मेंटेन हो पा रहा है। तो ये एक स्टेबल Foreign Exchange मार्केट को शो कर रहा है। अब हम देख रहे हैं ये स्टेबल किस तरह से है, जो अपना सेकेंड डायग्राम है। यहाँ पे हम देख सकते हैं जो डिमांड है फॉर यूरोज, वो उसका जो डिमांड कर्व है that is somewhat same, negative slope यहाँ पे भी था, यहाँ पे भी नेगेटिव स्लोप है, तो उसमें कोई चेंज नहीं है। तो पर ये जो सप्लाई कर्व है इसमें हम एक चेंज देख सकते हैं। यहाँ पे जो सप्लाई कर्व था इसको हमने पॉजिटिव माना था, यहाँ पे ये भी नेगेटिव स्लोप है, यहाँ पे नेगेटिव स्लोप को शो कर रहा है और साथ में ये जो डिमांड कर्व है इससे ज़्यादा स्टीप दिख रहा है। और यहाँ पे डिमांड कर्व सप्लाई कर्व दोनों को इंटरसेक्ट कर रहे हैं इस ई पॉइंट पे, जो कि 1.20 Exchange Rate पे हमें देखने में आ रहा है। और यहाँ पे जो यूरोज की डिमांड है, सप्लाई है, दोनों के दोनों 10 बिलियन यूरोज है, ठीक है। अब क्या हुआ, फिर वही वाली बात है कि मान लो Exchange Rate किसी वजह से 1 हो जाता है, तो ऐसे केस में जो डिमांड है वो तो बढ़ गया, डिमांड बढ़ गया, 12 हो गया, और जो सप्लाई है वो पहले से थोड़ी बढ़ गई है पर डिमांड ज़्यादा बढ़ गया है। एक्चुअली दोनों ही बढ़ गए हैं पर हमारा डिमांड सप्लाई के कंपैरिजन में ज़्यादा बढ़ गया है। तो अभी डिमांड ज़्यादा है, सप्लाई कम है, यानी ये एक्सेस डिमांड के सिचुएशन को शो कर रहा है। जब डिमांड एक्सेस होगा यूरो का तो ऐसे केस में वापस से Exchange Rate ऊपर चला जाएगा और 1.20 पे आ जाएगा। और मान लो अगर Exchange Rate ऊपर चला गया था 1.40, तो ऐसे केस में हम क्या देख रहे हैं, जो डिमांड है सप्लाई है दोनों के दोनों चीज़ें इस इक्विलिब्रियम पॉइंट पे जितना था उससे कम हो गए हैं, पर हमारा जो डिमांड है वो रिलेटिवली ज़्यादा कम हो गया है सप्लाई से। तो ठीक है, तो ऐसे केस में देखो ये रहा अपना डिमांड, यहाँ डिमांड शो हो रहा है और ये रही अपनी सप्लाई। तो हमने देखा यहाँ पे सप्लाई ज़्यादा है, डिमांड कम है। तो अगर एक्सेस सप्लाई है, सप्लाई एक्सेस है, तो अपने आप ही Exchange Rate नीचे आ जाएगा और वापस से यहीं पे मेंटेन हो जाएगा। तो यहाँ भी स्टेबल जो है Foreign Exchange मार्केट है, क्योंकि वापस से Exchange Rate एक स्टेबल पोजीशन पे आ पा रहा है। ये अनस्टेबल कब होता है, इसको अब हम देख लेते हैं।
तो इस डायग्राम में हमें दिख रहा है डिमांड कर्व, ओके, और दिख रहा है सप्लाई कर्व ऑफ यूरोस, ठीक है। पर यहाँ पे हम देख रहे हैं जो सप्लाई कर्व है वो डिमांड कर्व के कंपैरिजन में ज़्यादा इलास्टिक है। यहाँ पे क्या हो रहा था, यहाँ पे ज़्यादा स्टीप था, जो अपना सप्लाई था वो ज़्यादा स्टीप था। यहाँ पे जो सप्लाई है वो ज़्यादा स्टीप नहीं है डिमांड के कंपैरिजन में, वो इलास्टिक है ज़्यादा, सप्लाई ज़्यादा इलास्टिक है, ठीक है। तो जब सप्लाई कर्व ज़्यादा इलास्टिक होगा ऐसे कंडीशन में क्या रिजल्ट देखने में आएंगे हम देख लेते हैं। तो जब 1.20 Exchange Rate था तो वापस से ई पॉइंट पे इक्विलिब्रियम मेंटेन हो रहा था, demand supply both were equal और वो 10 बिलियन यूरोस थे, ठीक है। अब किसी वजह से ये कम हो गया, 1 हो गया। तो जब ये 1 हो गया तो हम क्या देख रहे हैं, ये जो डिमांड है, डिमांड इतना है और सप्लाई कितना जा रहा है, सप्लाई ज़्यादा जा रहा है। तो Exchange Rate के कम होने पे एक्सेस सप्लाई का सिचुएशन यहाँ पे शो हो रहा है। और जब सप्लाई ज़्यादा होगा, एक्सेस सप्लाई है, तो ऐसे केस में जो Exchange Rate है वो ऊपर नहीं जाएगा, वो और नीचे जाएगा, ठीक है। तो स्टेबल तो नहीं हो पाया, आप वापस उस Exchange Rate पे नहीं आ पाए हो 1.20 वाले पे। अब हम देखते हैं कि अगर ये ऊपर जाता तब क्या होता। अगर Exchange Rate किसी वजह से 1.40 हो जाता तो हम देख रहे हैं ये जो है ये सप्लाई है और ये हमारी डिमांड है, तो हम बड़े आराम से देख सकते हैं डिमांड ज़्यादा है, सप्लाई कम है, यानी ये एक्सेस डिमांड की सिचुएशन को शो करता है। और जब डिमांड एक्सेस होगा तो Exchange Rate के कम होने का कोई चांस ही नहीं है, Exchange Rate और ज़्यादा बढ़ जाएगा। तो इस वजह से हम वापस से अपने इस स्टेबल पोजीशन पे नहीं आ पा रहे हैं जहाँ जो हम आ पा रहे थे इन दोनों डायग्राम्स में। इस वजह से हम बोल रहे हैं ये एक अनस्टेबल Foreign Exchange मार्केट को रिप्रेजेंट कर रहा है, ये अपना थर्ड डायग्राम। अब अगर मानो कि जो Foreign Exchange मार्केट है वो अनस्टेबल है तो फिर क्या करना चाहिए, ऐसे सिचुएशन को कैसे ठीक करें? तो हम बोलते हैं मान लो Foreign Exchange मार्केट अनस्टेबल है और Flexible Exchange Rate सिस्टम जो है, है किसी नेशन के अंदर, तो ऐसे केस में क्या होगा, जो बैलेंस ऑफ पेमेंट डिसइक्विलिब्रियम है वो कम होने के बजाय बढ़ जाएगा अनस्टेबल वाले केस में। तो यहाँ पे चीज़ों को ठीक कैसे कर सकते हैं, तो यहाँ पे रीवैल्यूएशन या अप्रिसिएशन रिक्वायर्ड होगा बजाय कि डीवैल्यूएशन के। इसको ठीक करने के लिए, इस सिचुएशन को ठीक करने के लिए, डेफिसिट को रिड्यूस करने के लिए। और ऐसे मार्केट के अंदर जो अनस्टेबल है यहाँ पे अगर सरप्लस हो तो सरप्लस को ठीक किया जाता है बाय डीवैल्यूएशन। तो ये पॉलिसीज जो है ये उल्टी हैं जो हम स्टेबल मार्केट में अप्लाई करेंगे। स्टेबल मार्केट में हमें ये नहीं करना होगा, बिल्कुल रिवर्स हमें स्टेप्स उठाने होंगे।
तो एक बार ही अगर हमें श्योर हो जाए कि हमारा मार्केट किस तरीके का है, Foreign Exchange मार्केट स्टेबल है, अनस्टेबल है, और हम अनस्टेबल है तो हमने देख लिया हमें क्या कुछ करना है। अगर वो स्टेबल है तो फिर हमें उस तरीके के जो स्टेप्स हैं उठाने होंगे, देखना पड़ेगा जो डिमांड कर्व है, सप्लाई कर्व है, उनकी इलास्टिसिटीज़ क्या हैं। तो ऐसी सिचुएशन में जो डिसइक्विलिब्रियम है उसको ठीक करने के लिए हम कैसे डेप्रिसिएट करें, डीवैल्यू करें या क्या स्टेप उठाएँ, तब हमें उसको डिसाइड करना पड़ेगा। सबसे पहले ये चेक करना पड़ता है कि स्टेबिलिटी है कि नहीं है। अब हम देखने वाले हैं Marshall Lerner Condition, और ये किस बारे में है, क्यों इसकी ज़रूरत है, वो सब हम देखने वाले हैं। तो हमने अभी क्या देखा था इससे पहले, हाँ, कि Foreign Exchange मार्केट जो है इसको हम कैसे बताएँ कि ये स्टेबल है, अनस्टेबल है, किस तरह से बता सकते हैं। और ये बड़े सिंपली हमने बता दिया, तीन डायग्राम्स हमारे पास में अवेलेबल थे और हमने देखा कब कब स्टेबल हो सकता है, नहीं हो पा रहा है, और बहुत आराम से हम बता पा रहे हैं। पर ये बहुत आराम से हम सिर्फ तब बता पाएँगे जब हमें एग्जैक्ट शेप पता हो, डिमांड कर्व का, सप्लाई कर्व का एग्जैक्ट शेप अगर हम जान रहे हैं तब हम ये काम कर पाएँगे। पर रियल वर्ल्ड में ऐसी पॉसिबिलिटी बहुत कम होगी, ना के बराबर है, जहाँ पे ये चीज़ पॉसिबल हो कि हम एग्जैक्ट डिमांड कर्व और सप्लाई कर्व जो है उसको बता पाएँ एंड then बोलें कि मार्केट स्टेबल है कि अनस्टेबल है। तो ऐसा है, इस वजह से हम Marshall Lerner Condition जो है इसका इस्तेमाल करते हैं जानने के लिए कि कोई मार्केट स्टेबल है या अनस्टेबल है। तो किसी भी Foreign Exchange मार्केट के बारे में हम बोल पाएँगे कि वो स्टेबल है या अनस्टेबल है इस कंडीशन को यूज़ करके। अब वो कंडीशन है क्या? वो कंडीशन ये है कि अगर प्राइस इलास्टिसिटी जो है डिमांड ऑफ इंपोर्ट और डिमांड फॉर एक्सपोर्ट, इनका जो प्राइस इलास्टिसिटी है इनका अगर हम सम कर दें और वो सम जो है वो एक एब्सोल्यूट नंबर हो और वन से बड़ा हो, अगर ऐसा है तो हम बोलेंगे वो मार्केट जो है वो स्टेबल Foreign Exchange मार्केट है। ठीक है, सिंपल सी बात है। तो हमने क्या बोला, सम निकाला price elasticity of the demand for import and demand for export, दोनों को निकाल लिया, ऐड कर दिया और देखा कि क्या वो एक एब्सोल्यूट नंबर आ रहा है कि नहीं आ रहा, और साथ में हमने ये भी देखा कि वो वन से बड़ा है कि नहीं है, तो हमने बोला वो स्टेबल है। पर अगर ऐसा हो, ये जो वैल्यू है सम की value, if it is less than one, तो हम बोलेंगे जो Foreign Exchange मार्केट है that is unstable. और अगर ऐसा हो जाए कि वो वन ही आ जाए फिर क्या है, तो ऐसे केस में हम ये मानेंगे कि जो Exchange Rate है अगर उसमें कोई चेंज हुआ तो जो बैलेंस ऑफ पेमेंट है उसमें कोई चेंज नहीं होने वाला है, ये उस कंडीशन को शो करेगा। तो ये हमारा Marshall Lerner Condition है। तो तीन कंडीशन बताई जिसके थ्रू हम बोल पाएँगे कि स्टेबल है, अनस्टेबल है या क्या चल रहा है मार्केट के अंदर, Foreign Exchange मार्केट में।
अब हमारा नेक्स्ट टॉपिक है Elasticity Estimates. अब इलास्टिसिटी को किस तरह से एस्टिमेट करना पॉसिबल है, तो करेक्ट इलास्टिसिटी जो है उसको एस्टिमेट करना कितना इंपॉर्टेंट है ये जानने के लिए कि मार्केट स्टेबल रहे, इन सब चीज़ों के लिए कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो हमने Marshall–Lerner Condition में क्या माना था कि एक स्टेबल Foreign Exchange मार्केट तब होगा अगर सम जो है प्राइस इलास्टिसिटीज का of the demand for import and the demand for export exceed कर जाए वन से इन एब्सोल्यूट वैल्यू, ठीक है। अब जो ये सम है दोनों इलास्टिसिटीज का वो वन से बड़ा होना चाहिए और वन से अच्छा खासा बड़ा होना चाहिए, ताकि क्या हो, जो नेशन का डिमांड और सप्लाई कर्व है Foreign Exchange का वो इतना इलास्टिक हो जाए कि अगर हम डेप्रिसिएशन, डिवैल्यूएशन ऐसा कुछ करें तो वो नेशन के जो बैलेंस ऑफ पेमेंट में डेफिसिट है उसे करेक्ट करने के लिए इस्तेमाल करना पॉसिबल हो, वो एक्सेसिव इन्फ्लेशन जो है वो सब देखने में ना आए। अब है Elasticity Estimates, तो इसमें इलास्टिसिटी को एस्टिमेट कैसे कर सकते हैं, इसको लेके एक प्रॉब्लम है जिसे बोला जाता है आइडेंटिफिकेशन प्रॉब्लम इन एस्टिमेशन। इसमें ये देखा गया कि जो पुराने इकोनोमेट्रिक स्टडीज़ हुई उनके अंदर अक्सर ये पाया गया कि जो एस्टिमेशन किया गया इलास्टिसिटी का वो अक्सर कम रहा उस वैल्यू से जो होना चाहिए था, जो एक्चुअल वैल्यू होनी चाहिए थी उसे कम ही रहा। बेसिकली इसको अंडर एस्टिमेट किया गया। तो price elasticity of demand for import and export दोनों को अंडर एस्टिमेट किया गया। अब क्यों ऐसा ये प्रॉब्लम देखने में आया वो हम इस डायग्राम से देख सकते हैं। तो इस डायग्राम में हम क्या देख पा रहे हैं कि ये देखो जो दो पॉइंट दिख रहे हैं ई एंड ई डैश, ये दोनों पॉइंट इक्विलिब्रियम सिचुएशन को शो कर रहे हैं। ई शो कर रहा है डीवैल्यूएशन से पहले वाले सिचुएशन को और जो ई डैश है वो शो कर रहा है डीवैल्यूएशन के बाद में कहाँ पे इक्विलिब्रियम रहा। और ये जो शिफ्ट देख रहे हैं हम सप्लाई कर्व में, इस शिफ्ट का रीज़न जो है वो भी है डेप्रिसिएशन या डिवैल्यूएशन हम बोले डॉलर का जो किया गया, उसकी वजह से ये एस एक्स जो है वो हो गया एस स्टार एक्स, तो इसका रीज़न भी ये है। तो हमने देखा सप्लाई अफेक्ट हुआ है, पर इसकी वजह से डीवैल्यूएशन की वजह से जो foreign demand for US export है उस पर कोई असर देखने में नहीं आया। तो अगर कोई और फैक्टर में चेंज देखने में नहीं आए, जैसे कि यूएस एक्सपोर्ट्स को लेके मान लो लोगों का टेस्ट जो है, इन सब में कोई अगर चेंज देखने में नहीं आए, तो ऐसे कंडीशन में क्या होगा, जो एस्टिमेटेड फॉरेन डिमांड कर्व है यूएस एक्सपोर्ट्स का वो जो है वो डी एक्स के थ्रू रिप्रेजेंट किया जा सकता है, जो हमें यहाँ पे दिख रहा है।
तो हमने बोला पहले ई, ई डैश, तो ई हो गया इक्विलिब्रियम बिफोर डिवैल्यूएशन और ये आफ्टर डिवैल्यूएशन। ये सप्लाई कर्व है बिफोर डिवैल्यूएशन और ये सप्लाई कर्व है आफ्टर डिवैल्यूएशन। और हम कह रहे हैं जो डिमांड कर्व है उसमें ऐसा कुछ नहीं होगा, वो वही का वही है, अगर बाकी फैक्टर्स जो है उसमें कोई चेंज देखने में नहीं आएगा, जैसे कि टेस्ट, तो वो डी एक्स के थ्रू शो किया जा रहा है। और ये जो डी एक्स है वो हमें साफ-साफ नज़र आ रहा है कि ये इनइलास्टिक है, पर ये जो D X D dash X है ये इलास्टिक है। और हम देख रहे हैं इसमें शिफ्ट है, ये यहाँ से यहाँ शिफ्ट हो गया है। तो क्यों हो गया है? अगर टेस्ट में चेंज आ जाए तो ऐसा हो जाएगा। मान लो आपका जो डिमांड कर्व था, एक्सपोर्ट का वो इलास्टिक है, तो इलास्टिक वाले केस में क्या हो रहा है, अगर टेस्ट में चेंज आ गया तो हमारा डिमांड कर्व जो है वो शिफ्ट हो गया है, वो डी डबल डैश एक्स जो है वो बन गया है। तो इस वजह से जो रिग्रेशन एनालिसिस है वो हमेशा जो डिमांड है डी एक्स है उसकी जो इलास्टिसिटी है उसको कम मेजर करता है, चाहे ट्रू इलास्टिसिटी ज़्यादा ही क्यों ना हो। और इसका रीज़न है कि जो ये इलास्टिसिटी है ये बहुत सारे जो फैक्टर्स हैं उस पर डिपेंड कर सकता है और ओवर टाइम कई सारी चीज़ें इसको अफेक्ट करेंगी। तो अक्सर जो एस्टिमेट किया जाता है उसमें इन सारे फैक्टर्स को कंसिडर नहीं करते हैं, तो वो अंडर एस्टिमेट ही होता है, जो रियल वैल्यू होगा उससे कम वैल्यू ही लिया जाता है। और इन एस्टिमेशन का जो वैल्यू है वो सही ना आने के पीछे कुछ और रीजंस भी हो सकते हैं जिसमें कुछ लैग्स हैं। लैग्स बेसिकली उसका क्या मतलब हुआ कि जो प्राइस है उसमें कोई चेंज आया, इंटरनेशनल Trade को लेके प्राइस में कोई चेंज आया, तो उसकी जो क्वांटिटी है उसका रिस्पॉन्स जो है वो इंस्टेंटली ना आके उसमें कोई लैग देखने में आए। तो कुछ लैग्स हैं जैसे रिकग्निशन लैग, जिसका मतलब है प्राइस में चेंज आया तो पहले ये एविडेंट हो, पता चल जाए सबको कि हाँ प्राइस में चेंज आया। इसके बाद डिसीजन लैग, एक बार प्राइस में चेंज आ गया, आपने नोटिस कर लिया, तो उसके बाद में हम उस प्राइस चेंज को लेके किस तरह से, आ, क्या उस किस तरह से उसका एडवांटेज उठाएँ, इसको सोचने में जो टाइम हम लेने वाले हैं वो है डिसीजन लैग। इसके बाद है डिलीवरी लैग, तो डिलीवरी लैग है नए प्राइस के हिसाब से ऑर्डर्स को प्लेस किया जाना। फिर है replacement lag, and then last one is production lag. तो इस तरीके के कुछ लैग्स हैं जो एस्टिमेशन जो है उसको ठीक नहीं होने देते, उसमें कुछ ऊपर नीचे वैल्यूज हमें देखने में आ जाती है रियल वैल्यूज से। Now our next topic is The J-curve effect and revised Elasticity Estimates.
तो इसमें हम ये देखने वाले हैं J-Curve Effect है क्या, तो इसको समझने के लिए कुछ बात को समझना ज़रूरी है। तो यहाँ पे हम देखते हैं जो International Trade है, अगर हम उसमें बात करें तो शॉर्ट रन इलास्टिसिटीज़ जो है वो काफ़ी ज़्यादा छोटी होती हैं लॉन्ग रन इलास्टिसिटीज़ के कंपैरिजन में। और दूसरी बात है कि जब डीवैल्यूएशन या डेप्रिसिएशन होता है किसी करेंसी में तो इंस्टेंटली चीज़ें अच्छी नहीं हो जाती हैं, तो इंस्टेंट रिजल्ट ये आता है कि चीज़ें बेकार होना शुरू हो जाती हैं, उसके बाद में वो धीरे-धीरे करके इम्प्रूव होती है। ऐसा क्यों होता है? तो हम बोलते हैं ऐसा होने के पीछे एक टेंडेंसी है। वो क्या है? जो डोमेस्टिक करेंसी प्राइस है इम्पोर्ट का, वो ज़्यादा स्पीड में बढ़ता है बजाय कि एक्सपोर्ट प्राइजेस की। जब हम डीवैल्यूएशन करें उसके इंस्टेंटली कुछ टाइम बाद हम देखते हैं कि जो एक्सपोर्ट का प्राइस है वो कम बढ़ेगा और जो इम्पोर्ट का प्राइस है वो ज़्यादा स्पीड में बढ़ना शुरू हो जाता है। और जहाँ तक क्वांटिटीज़ की बात करें तो इनिशियली कोई ख़ास चेंज उसमें नहीं आता है, टाइम के साथ साथ उसमें हमें ज़्यादा मेजर चेंजेस देखने में आएंगे। तो हमने बोला इनिशियली सिचुएशन बेकार होता है, तो उसको देखो हम यहाँ पे दिखा रहे हैं ट्रेड बैलेंस और यहाँ दिखा रहे हैं टाइम। तो जब आपने कर दिया डीवैल्यूएशन तो इनिशियली रिजल्ट जो है अच्छे नहीं है, धीरे धीरे करके वो इम्प्रूव होंगे, तो ये उसको शो कर रहा है। That is J-Curve Effect. तो ओवर टाइम क्या होगा, ओवर टाइम एक्सपोर्ट जो है उसका क्वांटिटी बढ़ जाएगा एंड then जो इम्पोर्ट है उसकी क्वांटिटी कम हो जाएगी, एक्सपोर्ट के प्राइस जो है वो भी इम्पोर्ट के प्राइसेस तक पहुंचने शुरू हो जाएंगे। तो इनिशियली जो नेशन का ट्रेड बैलेंस था वो बिगड़ा, पर धीरे धीरे करके वो इम्प्रूव होना शुरू हो जाता है। तो हमने बोला ये जो टेंडेंसी है, आ, जहाँ पे अगर आप डीवैल्यू करते हैं किसी कंट्री के करेंसी को तो स्टार्टिंग में चीज़ें बेकार होती हैं एंड देन वो स्लोली इम्प्रूव होना शुरू होती हैं डीवैल्यूएशन या डेप्रिसिएशन, आ, के रिजल्ट के तौर पे। तो इसी को J-Curve Effect बोला जाता है और उसको देखो इस तरह से रिप्रेजेंट किया जा सकता है। तो एक तरफ हमने यहाँ पे ट्रेड बैलेंस दिखाया, एक तरफ टाइम दिखाया, फिर हम दिखा रहे हैं पहले, अ, डिटोरिएशन देखने में आया एंड देन वो स्लोली इम्प्रूव होता चला जा रहा है। तो this is J-Curve Effect.